तमाम जानकारी के लिए हमारे सहयोगी आशीष हमारे साथ जुड़ गए हैं। आशीष, यूपी के नतीजे घोषित हो चुके हैं। 80 लोकसभा सीटों में चौसठ bjp के खाते में गई है, बीएसपी 10 पाई है, सपा 5 और कांग्रेस महज एक सीट पर है।
जी, जिस तरीके से जो गठबंधन और कांग्रेस लगातार जो है उत्तर प्रदेश को अपने आप में लाने के लिए प्रयास कर रहे थे कि मतदाता उनकी ओर आकर के झुके और उनको मतदान करे, कहीं ना कहीं मतदाताओं ने उनको, उनकी जो राजनीति थी उनको बिल्कुल सिरे से खारिज कर दिया, उसकी विचारधारा को बिल्कुल खारिज कर दिया। बीते दिनों ये चीज़ें निकल के आई थी कि जो है चंद्रबाबू नायडू यहाँ पर आए थे, गठबंधन के शीर्ष नेताओं के साथ उनकी भेंट हुई थी और साथ ही साथ आम आदमी पार्टी के भी संजय सिंह आए थे, वो भी akhilesh_yadav से मिले थे। लेकिन उस समय सारे के सारे नेता कह रहे थे कि गठबंधन पूरी तरीके से आ रही है और हम भारतीय जनता पार्टी को पटकनी दे रहे हैं। लेकिन जब इससे परिणाम आए, ये, ये चीज़ें तो निकल के Exit poll से भी आने लगी थी कि इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी प्रचंड जीत के साथ आ रही है और उत्तर प्रदेश में भी उसके अच्छा प्रदर्शन की उम्मीद की जा रही है। लेकिन सारी चीज़ों को सिरे से खारिज करते हुए जिस तरीके से चीज़ें लगातार गठबंधन के द्वारा होती रही भारतीय जनता पार्टी के विरोध में, वो सब चीज़ें धराशायी हो गई। और जो priyanka_gandhi का जो एक बड़ा फैक्टर बताया जा रहा था कि उत्तर प्रदेश में प्रियंका फैक्टर काम करेगा, देख रहे हैं सिर्फ एक सीट पे कांग्रेस है। Rahul_gandhi खुद चुनाव हार गए, जहां पर पूरे परिवार के साथ उन्होंने नामांकन किया, रोड शो किया, रैली की, लोगों से मिले, डोर टू डोर जाके संपर्क किया, तमाम तरीके से अपनी बातें रखी। लेकिन परिणाम जो है तेईस तारीख को ये आया कि वो अपनी सीट ही हार गए। वायनाड अगर न गए होते तो शायद संसद भवन तक इस बार भी वो पहुँच भी ना पाते। तो जो पूरी चीज़ें निकल के आई, एक प्रचंड लहर जो चली मोदी की, मोदी खुद जो है अपने संबोधन में बात कहते थे कि आप जो है अपने कैंडिडेट को नहीं, आप सिर्फ वोट मुझे कर रहे हैं। और आपने देखा कि ये चीज़ें जो हुई अंतिम चरण में, सातवें चरण का जब चुनाव हुआ तो प्रधानमंत्री narendra_modi तो पूरे सीन से ही हटके वो सीधे जो है तपस्या में चले गए।
जी।
वो एक बड़ी चीज़, वो एक आत्मविश्वास, जो एक कॉन्फिडेंस जो होता है कि नहीं ये चीज़ें हमारे ही हक, हक में होनी है और सारी स्थिति हमारे नियंत्रण में, कहीं ना कहीं वो आत्मविश्वास मतदाताओं के द्वारा जो है भारतीय जनता पार्टी को देखने को मिला। narendra_modi जो लगातार जो है आम लोगों से सीधे टच में रहते थे, जनसभाओं में जो चाहे उनका संबोधन रहा हो, इसके लिए भारतीय जनता पार्टी ने काम भी बेहद उम्दा तरीके से किया। उन्होंने ऐसे ऐसे कार्यक्रम चलाए, साथ ही साथ ऐसी योजनाएं लाई, योजनाओं का बहुत ज़्यादा लाभ जो है सीधे तरीके से भारतीय जनता पार्टी को मिला, क्योंकि चाहे इनकी आयुष्मान योजना रही हो, चाहे शौचालय की योजना, चाहे उज्ज्वला योजना रही हो, चाहे जो, जो इन्होंने प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र खुलवाए, ऐसी तमाम चीज़ें हैं जिससे जो है भारतीय जनता पार्टी को सीधे फायदा हुआ। बूथ लेवल पे जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी मजबूत हुई, वर्तमान समय की स्थिति यह है कि कोई भी पार्टी बूथ लेवल पर इतना मजबूत नहीं है जितना कि भारतीय जनता पार्टी मजबूत हो चुकी है। और ये चीज़ें और स्पष्ट हैं कि सबसे बड़ी बात है दलित बाहुल्य सीट जो है, जहां पर दलित बाहुल्य लोग हैं वहां से भारतीय जनता पार्टी जीत रही है। मुस्लिम बाहुल्य सीट जहां से थी, जहां से लगातार
आशीष, एक कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो जाति समीकरण को कहीं ना कहीं यूपी ने और खास तौर पर पूरे देश ने भी नकार दिया है। जिस मकसद से गठबंधन बनाया गया था सपा और बसपा का, वो मकसद भी पूरा कहीं ना कहीं नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन हाँ, अगर बात की जाए 2014 के परिणामों की, तो इस बार के परिणामों में सबको कुछ ना कुछ नुकसान हुआ है, किसी को थोड़ा हुआ है, किसी को बहुत हुआ है, लेकिन बीएसपी को व्यक्तिगत तौर पर काफी फायदा देखने को मिल रहा है, जो शून्य से दस सीटों पर आ गई है।
देखिए, जातिवाद ही नहीं परिवारवाद भी इस बार 2019 के चुनाव में हारा है, क्योंकि 2014 के चुनाव में Rahul_gandhi परिवारवाद से जीते थे और डिंपल यादव कन्नौज से जीती थी। इस बार परिवारवाद पर भी जो है भारतीय मतदाताओं ने बिल्कुल सिरे से खारिज कर दिया, जातिवाद हारा और जो परिवारवाद था वो हारा। हालांकि भारतीय जनता पार्टी को कुछ सीटों का नुकसान जरूर हुआ, लेकिन जिस तरीके से गठबंधन प्रचंड जीत अपनी यहाँ पे बता रहा था कि 50 सीटें हम जीत रहे हैं, वो कहीं ना कहीं पूरी खारिज हो गई। और साथ ही साथ जो इनका ये था कि हम लोगों को अपने साथ लेके चल रहे हैं और हम लोगों के बीच में जाके भारतीय जनता पार्टी की उन चीज़ों को रख रहे हैं जो भारतीय जनता पार्टी लगातार, चाहे दलित की बात रही हो चाहे मुस्लिम की बात रही हो, सबको केवल एक धोखे में रख रही है, वो सारी चीज़ें पब्लिक ने नकार दिया, मतदाताओं ने नकार दिया। और उसका परिणाम ये रहा कि जब परिणाम आने शुरू हुए तो शुरू से ही भारतीय जनता पार्टी हावी रही और ये जो जीत रही ये प्रचंड जीत रही और लगातार 2014 से बहुत ज़्यादा मतों से भारतीय जनता पार्टी जीती। जो अब की बार 300 पार की जो बातें भारतीय जनता पार्टी कहती रही वो वहाँ पे अपने आप को बिल्कुल मजबूती से रख पाई, 303 सीटें निकाल के लाई। सहयोगी गठबंधन के साथ अगर बात की जाए तो उसकी सीटें और भी बढ़ जाती। तो पूरे सीन में उत्तर प्रदेश के साथ पूरे देश में पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी हावी रही और कई दस-दस राज्यों में उसने पूरा क्लीन स्वीप कर दिया।
जी।
तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें भारतीय जनता पार्टी के लिए बेहद ही उत्साहजनक रही। बंगाल जैसी जगह जहां पर भारतीय जनता पार्टी के लिए ममता बनर्जी ने तमाम तरीके के तीखे व्यंग किए, चुनाव आयोग को एक दिन पहले वहां पे प्रचार बंद करवाने का एक ऐतिहासिक यानी कि अभूतपूर्व फैसला रहा। तो इस तरीके से जो सब चीज़ें होती रही वहां पर भारतीय जनता पार्टी ने बेहद शानदार प्रदर्शन किया। और इसमें कहीं ना कहीं जो पीछे की चीज़ें हैं, सामने तो हम देख रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने बहुत बेहतरीन प्रदर्शन किया, लेकिन इसके पीछे एक नाम और निकल के आता है। आरएसएस ने लगातार जो है जमीन मजबूत की थी पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी के लिए। शिव कुमार हैं जो आरएसएस के लिए काम करते हैं, संघ प्रचारक हैं वो, वो उन्नीस सौ छियासी से लगातार संघ के लिए काम कर रहे हैं। तहसील स्तर पर उन्होंने अपना प्रचार प्रसार शुरू किया था।
बिल्कुल आशीष, संघ की कहीं ना कहीं अहम भूमिका रही है। फिलहाल धन्यवाद तमाम जानकारी।